तो दोस्तों Latest news Update की एक नई वीडियो में आप सबका स्वागत है और आज आपके लिए शिक्षा जगत से जुड़ी कुछ खास खास खबरें वो लेकर आया हूं, तो बने रहे हमारे साथ। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURUJI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं, लेकिन खबरों की शुरुआत करने से पहले लास्ट वाले Poll की बात कर लेते हैं। सबसे लास्ट में मैंने आपसे पूछा था क्या प्राइवेट स्कूल को सरकार की तरफ से कोई सहायता या अनुदान मिलना चाहिए या नहीं, तो ऐसे में 77% लोगों ने यह कहा हाँ, इन प्राइवेट स्कूलों को सरकार की तरफ से सहायता मिलनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे 23% लोग ऐसे हैं जिन्होंने ये भी कहा नहीं, इन प्राइवेट स्कूलों को सरकार की तरफ से कोई भी सहायता वो नहीं मिलनी चाहिए। खैर कोई बात नहीं, ये तो एक आपकी राय है। और आज बात कर लेते हैं आज वाले Poll की। और आज का Poll ये है कि प्राइवेट स्कूल में RTE के तहत जो प्रवेश दिए जाते हैं तो क्या ये सरकार का निर्णय सही है या फिर गलत है, इन प्रवेश से प्राइवेट स्कूलों में परेशानियां बढ़ती हैं या नहीं, इसके बारे में आपकी क्या राय है कमेंट में दीजिएगा, पोस्ट में दीजिएगा और जाके ट्विटर पे अपनी राय है वो जरूर दीजिएगा। चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं और आज की पहली बड़ी खबर है सर्वोदय विचार परीक्षा 2021 को लेकर। और खबर यह है कि सर्वोदय विचार परीक्षा 2021 की जो परीक्षा है वो 14 नवंबर 2021 को आयोजित होने वाली है और इसके लिए आरबीसी बोर्ड अजमेर के द्वारा विद्यार्थियों के एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिए। जी हां, जिन विद्यार्थियों ने सर्वोदय विचार परीक्षा 2021 के लिए आवेदन किए हैं तो भैया वो संबंधित अपने स्कूल या फिर अपने कॉलेज से संपर्क कर ले और अपने एडमिट कार्ड प्राप्त कर ले। इस परीक्षा की खास बात यह है कि ये जो परीक्षा है वो दोपहर 2 बजे से लेके 3:30 बजे तक वो आयोजित होने वाली है। तकरीबन 90 मिनट की ये परीक्षा वो आयोजित होने वाली है। अगर आपने अभी तक अपने परीक्षा सेंटर का पता नहीं लगाया तो जल्दी से अपना एडमिट कार्ड है वो ले लीजिएगा और पता है वो लगा लीजिएगा। इसके अलावा सर्वोदय विचार परीक्षा है ये भैया जिला मुख्यालय और तहसील स्तर पर ये होने वाली है। चलिए अगली खबर की बात करते हैं और अगली जो खबर है वो REET एग्जाम 2021 के रिजल्ट को लेकर के है। और खबर यह है कि यदि आपने REET एग्जाम 2021 दी है और आप अपने रिजल्ट से नाखुश हैं तो भैया इसके लिए आरबीसी बोर्ड अजमेर के द्वारा आपत्तियां या फिर शिकायत है वो मांग ली है। इसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरे रिजल्ट में नंबर कम आए हैं जबकि मेरी ओएमआर सीट के अंदर नंबर ज्यादा बन रहे हैं तो ऐसे में आप अपनी शिकायत ऑनलाइन दर्ज करवा सकते हैं। अगर आपको ऐसा भी लग रहा है कि बाई चांस मेरी जो लैंग्वेज है मैंने ऑनलाइन फॉर्म भरते समय या ओएमआर सीट के अंदर वो गलत भर दी तो ऐसे में मेरा जो रिजल्ट है भैया वो कम हो गया, तो यहाँ पे आप अपनी फर्स्ट और सेकंड जो लैंग्वेज है उसमें भी आप शिकायत कर सकते हैं या संशोधन कर सकते हैं। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गए हैं और ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है भैया वो 13 नवंबर 2021 है। इसके लिए किस तरह से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, तो इसके लिए मैंने अलग से हमारा दूसरा चैनल है जिसका नाम है ज्ञान कामना, वहां पे मैंने पूरी प्रोसेस है वो बता दी है। उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है वो मिल जाएगा। चलिए अगली खबर की बात करते हैं और अगली जो खबर है भैया वो है RTE Admission 2021-22 को लेकर। और खबर यह है कि स्कूलों की तरफ से RTE Admission 2021-22 के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने की आज अंतिम तिथि यानी 9 नवंबर तक। यहां पर स्कूल की तरफ से जो जो RTE के तहत आवेदन प्राप्त हुए हैं उन सभी स्टूडेंट के आपको डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करना। अगर आपको सही लगते हैं तो उनको आप वेरीफाई कर दीजिएगा, अगर आपको सही नहीं लगते हैं तो उनको आप रिजेक्ट है वो कर दीजिएगा। रिजेक्ट होने के बाद डॉक्यूमेंट वो पूरी तरह से या एडमिशन वो रिजेक्ट नहीं होगा। एक बार यहाँ पे अभिभावक की तरफ से उन डॉक्यूमेंट में अपडेट है वो किया जा सकता है। और अपडेट करने की ये जो प्रोसेस है वो भैया दस नवंबर से लेके पंद्रह नवंबर सॉरी चौदह नवंबर के बीच तक है वो रहने वाली है। उसके बाद है यहाँ पे पंद्रह नवंबर से स्कूल की तरफ से फिर से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस वो चलेगी और फिर यहाँ पे RTE Admission की प्रोसेस है वो चलेगी। चलिए अगली खबर की बात करते हैं और भैया अगली जो खबर है वो बेरोजगार साथियों के लिए। अब बेरोजगार भाइयों को जो Berojgari Bhatta वो आसानी से नहीं मिलने वाला है। अब उनको भैया चार घंटे सरकारी कार्यालयों में वो दस्तक देनी पड़ेगी। जी हां दोस्तों, मुख्यमंत्री युवा संबल योजना के तहत बेरोजगार साथियों को Berojgari Bhatta है वो दिया जाता है, लेकिन पहले ये वैसे ही आवेदन करने के बाद हर मंथ वो दिया जाता था, लेकिन अब से आगे ये जो Berojgari Bhatta है वो आसानी से नहीं दिया जाएगा। उनको हर रोज है किसी नजदीकी सरकारी जो कार्यालय है उसमें चार घंटे काम करना वो पड़ेगा और इन चार घंटों की पूरी जो प्रक्रिया उनको एसएसओ आईडी के माध्यम से भैया उनको जानकारी वो देनी पड़ेगी, तभी भैया उनको ये Berojgari Bhatta है वो प्राप्त हो सकेगा। चलिए अगली खबर की बात करते हैं और अगली खबर है Rajasthan Gramin Olympic khel 2021 को लेके। और खबर यह है कि Rajasthan Gramin Olympic khel 2021 में भैया अपने पूरे राजस्थान में बहुत ही कम लोगों ने है रुचि वो दिखाई है। तकरीबन तीस प्रतिशत ही पंजीयन इन Rajasthan Gramin Olympic खेलों के तहत वो प्राप्त हुए हैं, क्योंकि खेल में जो रुचि रखने वाले जो खिलाड़ी हैं शायद उन्होंने रुचि नहीं दिखाई। अगर यहाँ पे पूरे राजस्थान की बात करें तो सबसे टॉप जो जिला जहां से Rajasthan Gramin Olympic khel के आवेदन प्राप्त हुए वो है बूंदी जिला, और बूंदी जिले में एक सौ छह परसेंट से भी अधिक यहाँ पे आवेदन प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा दूसरा जो नंबर है वो है झुंझुनू जिले का, और झुंझुनू जिले में यहाँ पर छियासी परसेंट आवेदन प्राप्त हुए हैं। और सबसे कम जो आवेदन प्राप्त हुए हैं वो डूंगरपुर जिले से हुए हैं भैया, यहाँ पे केवल साढ़े बारह परसेंट लोगों ने ही आवेदन किया है। तो मैं ऐसे उन सभी जो खेलों के प्रति अपनी रुचि रखते हैं उनसे निवेदन करना चाहूंगा, आप भी Rajasthan Gramin Olympic khel दो हज़ार में भाग लीजिएगा और अपनी जो प्रतिभा वो दिखाएगा, क्योंकि अब भी यहाँ पे 15 नवंबर 2021 तक इसके ऑफलाइन और ऑनलाइन आवेदन है वो भरे जा रहे हैं, तो ये आवेदन है वो आप भर दीजिएगा। चलिए अगली खबर की बात करते हैं और भैया अगली जो खबर है वो national means cum merit scholarship से है। और खबर ये है कि भैया national means cum merit scholarship की जो परीक्षा वो 17 नवंबर को आयोजित होने वाली है 11 बजे से लेकर दोपहर 2 बजे के बीच में। अब ये national means cum merit scholarship है क्या? ये दोस्तों ये है कि सरकारी स्कूल के अंदर जो भी बालक या बालिका ड्रॉप डाउन हुए हैं उनको शिक्षा के प्रति जुड़ाव करने के लिए, या फिर जिनकी स्थिति आर्थिक स्थिति कमजोर है उनको शिक्षा के प्रति जोड़ने के लिए ये नेशनल कम मेरिट जो Scholarship है ये आयोजित करवाई जा रही है, जो कि 17 नवंबर 2021 को आयोजित होने वाली है। और इसके लिए जो सरकारी स्कूल का जो शाला दर्पण पोर्टल है वहां पे भी इनके प्रवेश पत्र है वो जारी कर दिए गए हैं, तो अपने विद्यार्थियों के प्रवेश पत्र है वो आप डाउनलोड कर लीजिएगा और उनको वितरित है वो कर दीजिएगा। चलिए अगली खबर की बात करते हैं और अगली खबर भी Scholarship को लेके है, उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति 2021 को लेके। जो विद्यार्थी कक्षा एक से लेके कक्षा दसवीं तक वर्तमान में सेशन 2021-22 में अध्ययनरत हैं तो वो छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि इसके लिए राजस्थान सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के लिए छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन वो शुरू कर दिए हैं। और ये ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो 30 नवंबर 2021 है। ऑनलाइन आवेदन है या तो आप सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग की वेबसाइट से कर सकते हैं, या फिर आप अपनी खुद की जो एसएसओ आईडी है एसएसओ आईडी के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। छात्र चाहे किसी भी कैटेगरी का क्यों ना हो, चाहे वो एससी का हो, एसटी का हो, ओबीसी का हो, जनरल कैटेगरी का हो, या फिर घुमंतु हो, या जिनकी आर्थिक स्थिति कमजोर हो, वो सभी जो छात्र छात्राएं हैं वो इस Scholarship के लिए पात्र हैं। संबंधित जो दस्तावेज हैं इसकी भी मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है, वो वीडियो आप देख लीजिएगा और ऑनलाइन आवेदन वो कर दीजिएगा। चलिए अगली खबर की बात करते हैं और भैया अगली खबर है शिक्षण संस्थाओं के लिए शिक्षा विभाग की तरफ से है, क्योंकि भैया खबर पक्की है और खबर यह है कि 15 नवंबर 2021 से अपने पूरे राजस्थान में एक बार फिर से सभी जो शिक्षण संस्थाएं हैं वो 100% क्षमता के साथ हैं वो ओपन हो सकेंगे, क्योंकि आपको पता है कि कोविड 19 को चलते हुए राजस्थान सरकार के द्वारा यहाँ पे एक बार शिक्षण संस्थाओं के लिए 50% की अनुमति है वो दी गई थी, लेकिन यहाँ पर 15 नवंबर से यहाँ पे कोई भी पाबंदी है वो नहीं रहने वाली है। पूरी क्षमता के साथ है स्कूलों को आप है वो लगा सकते हैं या शैक्षणिक संस्थानों को लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कोविड 19 के नियमों को आपको पालन है वो जरूर करना पड़ेगा। और इसी के साथ साथ समाज के अंदर जितने भी प्रोग्राम होते हैं, ब्याह शादियां होती हैं, तो भैया वहां पर भी कोई पाबंदी नहीं रहेगी, अनलिमिटेड काम है वो हो सकता है, लेकिन कोविड 19 के नियमों का आपको पालन है वो जरूर रखना पड़ेगा। तो दोस्तों ये तो थी आज 9 नवंबर की कुछ खास खास शिक्षा जगत से जुड़ी कुछ खबरें।
तो बस आज की इस वीडियो के अंदर इतनी ही खबरों के बारे में मैं आपको जानकारी वो देने वाला हूं। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक करना और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। और चैनल पे पहली बार आए हो और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन है उसे भी दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन है उसे भी ऑन कर लेना, ताकि इसी प्रकार की नई नई वीडियो की जानकारी वो आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।